हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसे बोलस के बारे में बताऊंगा जो कि यदि आप अपने पशु में प्रयोग करेंगे तो आपके पशु में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। कौन सी बोलस है, कैसे प्रयोग करना चाहिए, किस विधि से देना चाहिए, कौन से रोगों के अंतर्गत आप इसका प्रयोग करना चाहिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाली बोलस है। जो भी मैं मेरे चैनल पर जो किसी भी बोलस है, टेबलेट है, इंजेक्शन है, उसके बारे में वीडियो लगाता हूं तो वही नहीं देखता कि कौन सी किस कंपनी का है, जिसका अच्छा रिजल्ट है वही मैं आपके लिए लेकर के आता हूं ताकि आपको अच्छा ही रिजल्ट देखने को मिले। इसलिए यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देख लेंगे, आज आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रही है Grabh ton Bolus, इस Grabh ton Bolus का ये हर्बल वेटरनेरियन फीड सप्लीमेंट है जो कि इसके नॉन हार्मोनल बोलस है। किसी भी तरह का इसके अंतर्गत कोई हार्मोनल मिलावा नहीं है। बट यदि आपके पशुओं में जिस प्रकार से यदि आपका पशु बार बार बोलता है या बार बार रिपीट हो रहा है, आपने एक बार एआई करवा ली या नेचुरल गर्भाधान करवा लिया, और कई बार यदि आपकी जो गाय भैंस हैं उनमें चार से पाँच बार एआई करवा ली, फिर भी आपकी जो गाय भैंस है वो ठहर नहीं पाती हैं, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। यदि आपका पशु बार बार रिपीट है तो उसके लिए देना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए, कैसे देनी चाहिए, वह भी मैं आपको बता दूंगा। इसके अलावा यदि आपके पशु में जिस प्रकार से कई पशु ऐसे देखे होंगे जिनमें बार बार अबॉर्शन होता है, तो अबॉर्शन से बचाने के लिए यदि आपके पशु में गर्भपात ना हो तो गर्भपात से बचाने के लिए भी आप इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि आपके पशु में एक बार अबॉर्शन हो जाता है, फिर बार बार आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलती है। तो इस स्थिति के दौरान से यदि आप बचाना चाहते हैं तो भी आप इस बोलस का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से इस बोलस का और भी फ़ायदा है साथ साथ में, यदि आपके पशु हैं जिस प्रकार से यदि पशुओं के जो थन हैं वो लीकेज हो रहे हैं, या जिनसे थन से दूध यदि आपके पशु में से टपकता है, निकलता है, या आपके पशु में थन से दूध यदि कोई दिक्कत हो गई है, तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से prolapse की शिकायत है, आवल है, शरीर दिखाई दे रहा है, तो उस स्थिति के दौरान आप Cure Prolapse के अंदर आप इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में जो गर्भाटोन के नाम से आती है और टिकोवेट फार्मा की आती है, इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। देखो, कोई भी हो, किसी भी कंपनी की हो, चाहे छोटी कंपनी हो या बड़ी कंपनी, जिसका प्रोडक्ट अच्छा है, जिनका रिजल्ट अच्छा है या हट करके प्रोडक्ट है, तो उसके बारे में मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो मिलेंगी। देखो, गर्भटोन की जो इस तरह की ये बोलस आती हैं, जो यदि आप एक पैक लेते हैं तो उस पैक के अंदर चार बाई चार यानी सोलह बोलस आती हैं, यानी ये चार पैकेट आते हैं। अब देखो, इसको देना क्या है, देने की विधि क्या है। जब भी यदि आप अपने पशुओं में जिस प्रकार से एआई या नेचुरल गर्भाधान यदि आप अपने पशुओं का करवाते हैं, तो उससे पहले क्या करना है कि आपको तो एआई व नेचुरल गर्भाधान से पहले आपको ये चार बोलस एक साथ आप अपने पशुओं को दे देनी है। जिस प्रकार से आप अपने पशु को चार से छः घंटे पहले आप अपने पशु को ये चार बोलस दे दें और उसके बाद में आप अपने पशुओं की जो एआई या जो नेचुरल गर्भाधान करवाना चाहते हैं वह आप करवा सकते हैं। इससे क्या है कि आपके पशुओं की कंसेप्शन रेट बढ़ेगी, आपके पशुओं में ठहरने का ज़्यादा चांस होगा, आपके पशुओं में किसी भी तरह की जो हार्मोनल डिफिशिएंसी है या हार्मोन का अनबैलेंस है उसको भी ये कंट्रोल करता है, क्योंकि इसके अंदर हर्बल इस तरह के मिले हुए हैं जो कि आपके पशुओं को हार्मोन को भी कंट्रोल करने का काम करते हैं। फिर आपको ये जो तीन पत्ते बचते हैं वह दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम, लगातार तीन दिन आपको वह बोलस आपको दे देनी है। इस तरह से आपको एआई व नेचुरल गर्भाधान के दौरान आप इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि आप इस बोलस को यदि रिपीट करवाना चाहते हैं, रिपीट करना है तो आप अपने पशु को, जैसे आपका पशु Pregnant हो जाता है तो pregnancy के दौरान भी आप इस बोलस को रिपीट करवा सकते हैं। आप रिपीट कैसे करना, आपको कौन से महीने के अंतर्गत आपको इस बोलस को रिपीट करना है। जैसे यदि आपने एआई व नेचुरल करवाया, आपका पशु ठहर गया गर्भधारण, तो आपको जैसे तीन महीने हो गए तो तीन महीने के दौरान आप इसे एक जो पैकेट आता है ये पैकेट आपको तीसरे महीने में आपको एक साथ इसके अंतर्गत चार चार बोलस के चार पत्ते आते हैं, तो आपको दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम को लगातार चार दिन आपको तीसरे महीने दे देनी है। इसी तरह से यदि आपका पशु जिस प्रकार से छठे महीने में चला गया तो छठवें महीने में भी आपको इसी तरह से दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम लगातार आपको चार दिन छठे महीने में आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। जो pregnancy को यदि आप सेफ रखना चाहते हैं, किसी भी तरह की कोई आपके पशु में दिक्कत न हो। इसी तरह से आप अपने पशुओं को जिस प्रकार से आठवां महीना लगता है तो एट्थ महीने के दौरान यदि pregnancy के टाइम पर आप इस बोलस का प्रयोग कर सकते हैं। दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम, इसी तरह से आप लगातार चार दिन। इस तरह से आपको जो मैंने महीने बताए हैं उस महीने के अंतर्गत आपको इस बोलस का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवाना है, यदि आपको अपने पशु में अच्छा रिजल्ट लेना है तो। ये तो जो मैंने डोज बताई है आपको पशु में, यदि आपका पशु जब गर्भ ठहर जाए, आपके पशु में अबॉर्शन से बचाने के लिए एक, तो आप इस बोलस का प्रयोग इस तरह से करना है। साथ ही साथ आप अपने पशुओं को जिस तरह से यदि prolapse की शिकायत है, आंवल दिखाई दे रहा है या थन से संबंधित यदि आपके पशु में दिक्कत है तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस बोलस का प्रयोग दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम लगातार कम से कम चार दिन तो आपको प्रयोग करवानी ही करवानी है। रही बात ये बोलस किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशु में नहीं होता है। चाहे यदि दूध देने वाला पशु है तो उसमें किसी तरह का साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। रही बात यदि आपका पशु Pregnant है तो भी नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि वैसे भी ये Pregnant को ठहराने के लिए, गाभिन ठहराने के लिए इस बोलस का प्रयोग किया जाता है।
क्योंकि भी ये वैसे बोलस नॉन हार्मोनल बोलस है ताकि आपके पशु में अच्छा रिजल्ट दे। इसी तरह से यदि आपके पशु में किसी भी तरह की जिस प्रकार से दूध देने वाले पशु हैं या आपके पशु में जिस प्रकार से डाइजेशन के लिए कई इस प्रकार के कमेंट्स आते हैं कि सर जो गर्भधारण ठहराने के लिए हम जो बोलस या लिक्विड का प्रयोग आप बताते हैं तो क्या वह आपके पशु में, हमारे पशु में वो फीड का काम तो नहीं करेगी? बिल्कुल भी इस तरह का कोई काम नहीं करेगी, क्योंकि इसके अंतर्गत इस तरह के विटामिन्स और हर्बल जो के गुण मिलाए हुए होते हैं ताकि आपके पशु में रूमन के अंतर्गत किसी भी तरह की कोई दिक्कत न हो और आपके पशुओं की जो रूमन है वह अपसेट न हो। इसके तौर पर इन बोलस को बनाया जाता है और साथ ही साथ आपको अच्छा रिजल्ट देखने को भी मिलता है। इसी तरह से यदि आपके पशु में जिस प्रकार से यदि और भी कोई जैसे डिजीज़ है, यदि आपके किसी कारणवश से अदर डिजीज़ या अदर इन्फेक्शन की वजह से यदि आपके पशु में दिक्कत आ जाती है, Repeat Breeding की शिकायत है या अदर इन्फेक्शन है, तो यदि आप उसको इन्फेक्शन को दूर कर लेते हैं तो उस स्थिति के बाद आप इस बोलस का प्रयोग भी आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसी तरह से आपको आने वाले समय में आपको अलग अलग जो बोलस या टेबलेट आएंगी उनके बारे में भी वीडियो मिल जाएंगी। जो नए मेरे चैनल है उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर जाकर के उनको Subscribe कर सकते हैं। इस वीडियो को जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनके साथ जितना हो सकता है आप शेयर कर दें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय इस चैनल पर ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।